So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is pubg mobile esports. And guys आज की वीडियो पे ना बात करने वाले हैं कि जो हमारी चैंपियन टीम है कैसे यहाँ पे मिलिट्री सर्कल के जोन को खेलती है एंड जीतती है, क्योंकि आप सभी को पता है मिलिट्री सर्कल का जोन है जो आपका one of the hard zone माना जाता है, जहां पे आपका एक हिस्सा जो आपकी स्क्रीन के सामने जोन आ रहा है, एक हिस्सा होता है आपका मिलिट्री की साइड को एंड दूसरा आपका होता है दूसरे आइलैंड पे, जहाँ पे टीम्स को बहुत सारी दिक्कत होती है जब आपके हार्ड शिफ्ट यहाँ पे देखे जाते हैं। सो वन ऑफ the आपका हार्डेस्ट जोन खेलने का माना जाता है, जहां पे हमारी साउथ एशिया रीजन की टीम stalwart ने बहुत प्यारे तरीके से मैच निकाला है। आपको सारा सिनारियो बताऊंगा, stalwart का भी, अदर टीम की थिंकिंग भी, कैसे वो यहाँ पे खेलना चाह रही थी एंड कैसे यहाँ पे मैचेस गया। सो गाइस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अगर आपको चैनल का काम अच्छा लगे आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, टारगेट इन्फिनिटी आपकी तरफ से दिल खोल के, एंड सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को ऐसी कंटेंट के लिए। सो गाइस सबसे पहले ड्रॉप सेटलमेंट की बात करें, इस टाइप के जोन पे मैं आपको बता चुका हूं कि मैक्सिमम टाइम के माइंड में हमेशा से ये चीज रहती है कि जैसे ही जोन आउट करा जल्दी से जल्दी जाओ और मिलिट्री के कुछ एरियाज को पकड़ना स्टार्ट कर दो। सेवन सी की टीम ने यही करा, वो स्टार्टिंग में इन एरियाज पे आ जाएगी। एलिमेंट्रिक्स की टीम अगर आप देख रहे हो अर्ली मिनट्स में ही यहाँ पर पहुंच चुकी है। तो मैक्सिमम टीम की गाइस यहाँ पे ना स्ट्रेटेजी बिल्कुल सिमिलर रहती है। एंड गाइस अगर आप देखेंगे यहाँ पे पहला सर्कल यहाँ पे क्लोज इन होने तक की पोजीशंस को, जैसे मैंने आपको बताया था एलिमेंट्रिक्स की टीम यहाँ पर आपको दिखने वाली है।
है।
अगर आप देखेंगे यहाँ पे सील की टीम हमेशा से क्या करती है, वो अर्ली लूट करके ना इस टाइप के सर्कल में मिलिट्री ब्रिज की तरफ चले जाती है, क्योंकि मिलिट्री की तरफ से ना काफी आने वाली टीम होती है। लेकिन गाइस सारी टीम्स ने यहाँ पे एक दूसरे को रीड कर रखा है, तो यहाँ पे इस टाइम तक तो कोई टीम नहीं आती। सबको पता है फर्स्ट सर्कल कटने तक सील यहाँ पर होगी, उसके बाद वो अच्छी पोजीशन के लिए जा सकती है आगे को। एंड अगर आप एसजी की टीम देखोगे वो पूरा प्रेफर करेगी यहाँ से कि अपना बोर्ड्स के थ्रू यहाँ पे रोटेशंस दे। बाकी गाइस इस टाइप के सर्कल में अगर मैं बात करूं, मैक्सिमम टाइम देखा गया है जो क्लस्टर होता है आपका वो इस साइड ही बनता है। एंड यहाँ पर ना एक डिसएडवांटेज ये रहता है, एक एडवांटेज क्या रहता है, डिसएडवांटेज ये रहता है अगर कोई टीम यहाँ पे पहले ही मूव इन कर चुकी है इस एरियाज पे, यहाँ के एरियाज पे, तो वहां पे वो दिक्कत देती है अदर टीम्स को वहां से जो तैर के आ रही होती है, क्योंकि आप, आपको पता है इन रिवर आप फायर नहीं कर सकते हो। तो यहाँ पे क्लस्टर पे ना बहुत सारे किल्स मिलते हैं और ये चीज यहाँ पे टी टू के की टीम ने करी। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज बताने वाला हूँ, देखोगे आप वाइब्स की टीम सबसे लेट रोटेट करती है, उनको थोड़ा फायदा हुआ लेकिन उनको फाइट निकालनी थी। अब बात करेंगे यहाँ पे stalwart esports के बारे में। तो अगर stalwart esports की एक बार आप पोजीशन देखोगे, पीका का अगर आप पोजीशन देखो, fully info based game play था उनका। फर्स्ट सर्कल पे पूरा उन्होंने इन्फो पे खेला। पहला उन्होंने मिलिट्री ब्रिज की तरफ यहाँ पे नोटिस करा कि यहाँ से कोई टीम आ रही है एंड यहाँ पर फाइट चल रही है, तो किस किस की फाइट चल रही है। अगर आप यहाँ पे देखोगे स्क्राई की पोजीशन, स्क्राई यहाँ पे दूसरी लोकेशन पे देख रहे हैं, क्योंकि पीछे से कई बार क्या होता है टीम्स ना बोट लेके आती है। एंड अगर आप देखोगे यहाँ पे एक्शन एंड टॉप की पोजीशन, उनकी एक अलग पोजीशन है, वो पीछे की तरफ इन्फो ले रहा है अपना सारा। तो इन्होंने गाइस क्या करा है, इनकी बैक को एक तरीके से अपना क्लियर रखने की पूरी की पूरी कोशिश करी है कि पीछे से हमको ना कोई बैक स्टेप ना करे।
अगर करे तो इनके मन में एक दिमाग में टीम रहे, इन्फो रहे कि पीछे एक टीम है, अगर हमको आगे जाना है तो इसको वाइप आउट करना पड़ेगा। ये बहुत ही अच्छा पॉइंट हमको इनकी तरफ से यहाँ पे फर्स्ट सर्कल पे देखने को मिला। ये आपका सेकंड सर्कल है। अब अगर आप देखोगे यहाँ पे एसजी की टीम मूव इन करना स्टार्ट कर देगी, वाइब्स की टीम भी यहाँ पर आ जाएगी एंड सील की टीम अगर आप देखोगे थोड़ा सा पीछे चलेगी क्योंकि जोन यहाँ पे नियर बाय है और कई बार जोन यहीं पे कटता है क्योंकि मैक्सिमम टाइम इस टाइप के जोन की परसेंटेज देखी है। एंड जैसे मैंने आपको बोला था जो यहाँ पे यहाँ पे भसड़ होगी बीच में, वही भसड़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होगी। यहाँ पे बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा फाइट्स होती है एंड वेनम की टीम ने एग्जैक्टली पीछे से आना यहाँ से स्टार्ट कर दिया है। लेकिन गाइस अगर आप बात करो एसटी की टीम को यहाँ पे पूरी एंड प्रॉपर लोकेशन पता है कि टीम्स का यहाँ पे क्या क्या सिनारियो यहाँ पे चल रहा है। मैच में सबसे पहले बात करें आईएससी की टीम, अगर यहाँ पे वो पता है आपको आजकल लेट खेल रही है, काफी सिचुएशन के हिसाब से खेलती है, सेंटर भी खेलती है, तो इस बार उनका जो ड्रॉप स्प्लिट था वो शेल्टर का था। एंड आपको पता है मिलिट्री ब्रिज जो दूसरे वाला ब्रिज होता है वहां पे तो होल्ड करके आती है वो। इस टाइप के इसमें जोन में उन्होंने क्या सोचा, पहले ही जाते हैं नोवो वाले ब्रिज को यहाँ पे ब्लॉक कर देते हैं, कोई भी टीम को हम यहाँ से आगे मूव इन करने ही नहीं देंगे। और हाई वोल्टेज की टीम यहाँ पे जोन पे जाने लगी होती है और वो इनसे फाइट लेती है यहाँ पे। तो आईएचसी वर्सेस हमको एचवी स्टार्टिंग में यहाँ पे देखने को मिलता है। आईएचसी की तरफ से काफी अच्छी स्ट्रेटेजी थी कि पहले ब्रिज ब्लॉक कर दो क्योंकि पहले आगे जा ही ना पाए। गाइस अगर आप देखेंगे यही सिचुएशन को मैं यहाँ पर बोलना चाह रहा था। टी2 की टीम ने पहले यहाँ पे रिवर साइड को क्रॉस कर लिया, अच्छे से अच्छे से पोजीशन एंड स्प्लिट को ले लिया। इसके बाद अगर आप देखेंगे जो आने वाली टीम्स है उनको फ्री किल्स है गाइस। यहाँ पे अगर मैं बात करूं, यहाँ पर वो आएंगे, यहाँ पे प्लेयर्स को पानी पे स्पॉट करेंगे, बस उनको फिनिश ऑफ करना है क्योंकि मैक्सिमम क्लस्टर आपने नोटिस करा होगा इधर की साइड को ही कहीं ना कहीं यहाँ पर बना हुआ था। तो टी2 की टीम ने काफी अच्छा फायदा उठाया इस चीज का जिसकी मैं बात कर रहा था। एंड गाइस यहाँ पर ना पोजीशन को अच्छे से समझना आप सभी लोग, यहाँ पे एसटी के पास ना एक हाइट एडवांटेज है। हाइट एडवांटेज का क्या यहाँ पर फायदा रहने वाला है? सबसे पहले तो गाइस जो आपके एसटी की टीम है पीछे से अपनी बैक क्लियर करते हुए आ रही है, इनको पता है पीछे इनकी कोई टीम नहीं है, जो इनकी टीम्स होने वाली है वो सामने के सामने टीम्स रहेगी जो आपके सामने आ रही है। हाइट का एडवांटेज हमेशा से लेती है, इन्फो पे खेलती है, जो सबसे बड़ी बात है कि कौन सी टीम कहां पर है, किस टीम की कब फाइट हो रही है, जिस टाइम पे फाइट हो रही है, कौन सी टीम का अभी अच्छा मूवमेंट है यहाँ पे अटैक करने का, उसका एक बंदा डाउन है, तो पूरे के पूरे दूसरी टीम के भी किल ले जाती है, नॉक किल होते हैं, और अपनी जो अपोनेंट टीम होती है उसकी भी किल ले जाती है थर्ड पार्टी करके। तो इन्फो बेस्ड काफी खेलती है। अभी देखोगे हाइट एडवांटेज है इनको ओपनली गाइज, आगे की तरफ अगर आप देखोगे इनको सब दिख रहा है कि कहां पे कौन सी फाइट हो रही है, कौन यहाँ पे किल निकाल रहा है। एंड इनका जो ये जो माइंडसेट है ना, ये जो उनका किल पड़ने का तरीका है, ये जिस चीज इन्फो बेस पे खेलने का तरीका है, ये इसको यूनिक बनाता है। पीछे कोई नहीं है, आगे चल रहा है एंड टाइमिंग का वेट करो एंड घुस जाओ। टाइम पे गाइस अगर आप देखोगे डीआरएस की यहाँ पे अगर आप देखोगे ये इन्होंने यहाँ पे किल्स निकाले हैं प्रॉपर। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे जैन मारा है, जैन मारा को एलिमिनेट करा है। इसके बाद वो आगे को गए क्योंकि इनके पास बहुत ही अच्छा स्पॉट हमको आगे को देखने को मिलता है। वो इस पोजीशन में इन्होंने यहाँ पे जैन मारा का आउट करा। अब इनकी बैक ना पूरी तरीके से क्लियर है। एक बार जोन ऊपर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर आप एरिया देखो कितना ही एरिया आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे stalwart के पास, पूरा जोन इन्होंने घेर लिया है। इनको अच्छे से पता है कि पानी से कौन कौन सी टीम्स आ रही है, आईएचसी को नॉक किया जा रहा है। इसके बाद इनको अच्छे से पता है कि आगे सेवन सी की टीम वर्सेस फैंटम की टीम फाइट जरूर हो रही थी एंड आगे से सेवन सी या जो भी टीम बचेगी वो हमारी तरफ जरूर आएगी। तो इस हिसाब से उन्होंने यहाँ पे स्प्लिट डिसाइड कर लिया। अगर आप देखोगे दो बंदे आगे, एक बंदे का अलग स्प्लिट है, एक बंदे का अलग स्प्लिट है। एक बंदा अगर आप देखोगे सेवन सी की फाइट हो रही थी, वो अच्छे से इन्फोज ले रहा है। एक बंदा पानी की तरफ देख रहा है कि पानी से कोई हमको फ्री किल्स ना मिल जाए। एक बंदा देख रहा है कि यहाँ पर दूसरी तरफ से कोई टीम ना आ जाए। सो गाइस ये जो सैनर्जी है, ये जो इन्फो बेस्ड गेम प्ले इनको बहुत ज्यादा अच्छा बनाता है। बैक क्लियर क्लियर करते हुए चलते, इन्फो पे खेलते पूरा का पूरा एरिया देखो किस तरीके से घूम रहे, क्योंकि आसपास कोई है ही नहीं, सब इनको रिजिस का कवर भी यहाँ पर मिल रहा है। इनको बस देरी है कि दूसरी टीम आगे को आए, इसको फिनिश ऑफ करेंगे और यहाँ पर हम चिकन डिनर निकालेंगे। And similar kind of thing हमको देखने को मिलती है। तो गाइस पीछे से फैंटम सेवन सी की सभी की फाइट होते होते एट लास्ट हमको यहाँ पे देखने को मिलता है stalwart एंड फैंटम का एक प्लेयर बचा होता है जिसको स्पॉट कर लिया जाता है और वो अपना किल शायद डिनाई करना जाता है एंड लास्ट में यहाँ पे चिकन डिनर निकाल दिया जाता है। तो गाइस यहाँ पे अंदाजा लगा सकते हो क्या प्यारे तरीके से क्या इजीली खेला है stalwart की टीम ने। ज्यादा कोई यहाँ पर मता पच्ची नहीं, सिर्फ इन्फो ली, हर एक प्लेयर को स्प्लिट पे रखा, इन्फो गैदर करते रहे कहां कहां से टीम्स आती है, पीछे से आगे से वाटर साइड से टीम आती है, आ तो सकती नहीं है, उसको पहले क्लियर करा, then आगे धीरे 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 मूव करे, हाइट एडवांटेज ली, थर्ड पार्टीज का यूज करा कि कहां पर हम जल्दी जा सकते हैं। सो और गाइज आपकी स्क्रीन के सामने 40 एलिमिनेशन के साथ चिकन डिनर लेके गई। सो गाइज कैसा लगा इनका गेम प्ले एक बार कमेंट करके जरूर बताना। कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी थिंग्स टीम्स नहीं करती है, बस अगर मैं बात करूं हमेशा से बोलता हूं कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं करती है, बस टीम थोड़ा स्मार्टली जो खेलती है ना वो हमेशा से अच्छा कर जाती है। इसमें आपका क्या व्यूज है कमेंट करके बताना। आज की वीडियो के लिए इतना ही। Till then respect every जन, respect every team, respect every player. तब तक मजे मारो।